हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे फिर से BHEL की। BHEL जो कि बिल्कुल धीरे धीरे ऊपर के लेवल की ओर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। अगर ब्रेकआउट करता है तो अच्छा मोमेंटम बन सकता है, बट अगर नीचे के लेवल पे देखें तो एक अच्छा खासा सपोर्ट भी इसने गेन कर लिया है नीचे के लेवल पे, तो उसके ऊपर बात करेंगे। तो मंथली चार्ट पे देखिए 49 के आसपास की आरएसआई है, हमें चाहिए 60 की, तो 60 से काफ़ी कम है अभी। तो यहाँ पर मल्टी बैगर वाली बात अभी बनती हुई नज़र नहीं आएगी, बट स्टॉक जो है टाइम वाइज और थोड़ा सा प्राइस वाइज करेक्ट होता हुआ नजर आ सकता है या कंसोलिडेट होता हुआ नज़र आ सकता है। अगर बात करें वीकली चार्ट के ऊपर तो इस टाइप से पूरा का पूरा चार्ट स्ट्रक्चर आपको दिखाई देगा। यहाँ पर स्ट्रेंथ देखिए 46.48, यानी यहाँ भी 60 से कम है, तो 60 से कम है तो यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा मूवमेंट होता हुआ नज़र नहीं आएगा। बट अगर आप चार्ट स्ट्रक्चर को देखें तो देखिए यहाँ पर जो है स्टॉक एक अच्छा खासा इसने रेजिस्टेंस फेस किया था इस लाइन के ऊपर, और जब इस लाइन को यहाँ पर इसने ब्रेकआउट किया तो देखिए उसके बाद यही जो रेजिस्टेंस लाइन थी इसके लिए सपोर्ट लाइन बनती हुई नज़र आ रही है। तो स्टॉक जो है अगेन एंड अगेन इस लाइन के आसपास आता है। देखिए 44 के आसपास की ये लाइन बनती है, तो एक अच्छा खासा सपोर्ट जोन अब इसने 44 के आसपास ले लिया है। पहले रेजिस्टेंस जोन था, अब एक सपोर्ट की तरह काम कर रहा है। बट सबसे बड़ी बात है कि ये जो लाइन है ऊपर की, इसको ये क्रॉस नहीं कर पा रहा है। अगर आप इसे थोड़ा सा और ध्यान से देखें तो स्टॉक जो है बार बार इस लाइन के आसपास जरूर जा रहा है, बट आप देखिए मल्टीपल टाइम यहाँ ब्रेकआउट जरूर दिया बट सस्टेन नहीं कर पाया और धीरे धीरे फिर से फिसलता हुआ स्टॉक जो है इसी लाइन के आसपास आया। और अब एक चीज़ और आप इसमें देखेंगे कि जो इसका जो विड्थ है <clears throat> डिसेंडिंग ट्रायंगल की तरह शेप लेता हुआ नजर आ रहा है। अगर आप देखें इस टाइप से जो डिसेंडिंग ट्रायंगल है वो बनता हुआ नज़र आ रहा है। यहाँ पर देखिए काफ़ी बड़ा गैप था, स्टॉक नीचे से ऊपर तक जा रहा था। अगेन देखिए स्टॉक नीचे आया, फिर से ऊपर गया और अगेन स्टॉक जो है इसी लेवल के आसपास फिर से आया, अगेन ऊपर गया, फिर नीचे और फिर ऊपर। तो यहाँ पर स्टॉक जो रेंज है वो नैरो होती चली जा रही है और हो सकता है आने वाले टाइम में स्टॉक जो है एक अच्छा ब्रेकआउट दे, और हो सकता है कि अगर कोई ऐसी खबर आती है जब मार्केट प्रेशर में होती है तो यहाँ पर ब्रेकडाउन दे। तो आने वाले टाइम में बिल्कुल आप देख सकते हैं कुछ वीक्स में ये या तो ब्रेकआउट करेगा या ब्रेकडाउन करेगा, क्योंकि रेंज जो है अब काफ़ी कम होती चली जा रही है। अगर इस ट्रायंगल की बात करें तो आर एस आई अभी भी स्ट्रेंथ वाली नहीं है, 60 से नीचे ही है, तो यहाँ पर अभी वीकनेस है। अगर बात करें डेली चार्ट के ऊपर तो डेली चार्ट पर देखिए इस टाइप से पूरा का पूरा चार्ट पैटर्न आपको नजर आएगा। जैसे मैंने बताया मल्टीपल टाइम स्टॉक जो है इस लाइन के आसपास जरूर गया है, बट यहाँ पर जरूर एक बार ब्रेकआउट किया था <clears throat> काफ़ी पहले, बट उसके बाद देखिए स्टॉक काफ़ी बार इसके आसपास गया, इसे ब्रेकआउट नहीं कर पा रहा है। नीचे के लेवल पर 44 के आसपास एक अच्छा खासा इसने बेस अपना बना लिया है। तो ऊपर की बात करें, आपको तभी इसके अंदर पोजीशन बनानी है जब स्टॉक इस लाइन को ब्रेक करके ऊपर की तरफ जाए, और ऑलमोस्ट ये लाइन बनती है 55 के आसपास की, इस टाइम 55 के आसपास की है।
अगर देखें यहाँ पर जो स्टॉक है 55 के आसपास तक अगर इसे ब्रेकआउट करके क्लोजिंग ऊपर देना स्टार्ट कर देता है तो एक अच्छा मूवमेंट इसका बन सकता है, जो कि इसको 58 रुपीज़ तक ले जा सकता है। उसके बाद फिर से रेजिस्टेंस है इसका और स्टॉक जो है फिर 64 तक जा सकता है, फिर रेजिस्टेंस है। तो इस टाइप से स्टेप बाय स्टेप जो है रेजिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा है इसके रास्ते में। पहला जो रहेगा ब्रेकआउट करना जरूरी है 55 के ऊपर। 55 के ऊपर ब्रेकआउट करता है तो 58 देन 64 तक जा सकता है। नीचे के लेवल पे 48 और 44 फाइनल रहेगा। अगर 44 को तोड़ के नीचे किसी भी कंडीशन में जाता है तो बिल्कुल निकलने में भलाई रहेगी कि स्टॉक जो है आने वाले टाइम में एक तो काफ़ी वीक होगा और सेकंड ये जो अभी सपोर्ट लाइन बनी हुई है वो आने वाले टाइम में फिर एक रजिस्टेंस की तरह काम करने लगेगी, जिसके चांसेस अभी काफ़ी कम है। स्टॉक ऊपर ही मेंटेन हो रहा है, तो देखना होगा। पहले नज़र रखिए 48 पर और देन 44, 44 फाइनल प्राइस रहेगा। ऊपर के लिए 55 देन 58 और फिर 64 के लेवल्स रहेंगे। तो इन लेवल्स के ऊपर नज़र रखिए। अगर आप इसमें किसी भी टाइप का पैसा लगा रहे हैं, चाहे ट्रेडिंग कर रहे हैं और चाहे इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तो इस टाइप से आप इसके अंदर पैसा बना सकते हैं। कोई भी मूवमेंट ऊपर की तरफ ब्रेकआउट होता है तभी इसके अंदर आप को पैसा लगाना चाहिए। थोड़ा ट्रेंड चेंज होता हुआ नजर आएगा, अदरवाइज हो सकता है स्टॉक जो है इन लेवल से फिर से वापस टर्न करता हुआ यहाँ तक जरूर जाए और फिर से नीचे आता हुआ नजर आए। तो बिल्कुल आपको जो है ब्रेकआउट का वेट करना जरूरी है। थैंक यू, धन्यवाद।